आज है 16 सेप्टेंबर 2024 और आज के जितने भी महत्तपुर्ण क्रेंट अफेर्स होंगी और स्टाटिक जीके होंगी वो सभी हम इस वीडियो में डिसकस करेंगी तो आईए शुरू करते हैं आज का हमारा क्रेंट अफेर का महत्तपुर्ण सेशन दोस्तों पहला प्रस्ण है ब्रिलियंट पियानो फेस्टिबल 2024 का आयोजन कहां हुआ है तो इसका आयोजन हुआ है दोस्तों बैंगलूर में और बैंगलूर में ही दोस्तों इसरो का मुख्याले है इसरो का मुख्याले कहां है दोस्तों तो बैंगलूर में है इसरो का मुख्याले देखो दोस्तो चैन्नाई में है चमरा अनुसंधान संस्थान जो है ये चैन्नाई में है लखनाउ में दोस्तो लखनाउ जो है ये गोमती नदी के किनारे है और लखनाउ में चौधरी चरंसिंग अंतरास्ट्रिय हवाई अड़ा है अब देखो दोस्तो बैंगलूर में हुआ है ब्रिलियंट पियानो फेस्टिबल तो बैंगलूर जो है ये करनाटक की कैपिटल है और करनाटक के गवर्नर है थावर चंदर गहलोत करनाटक के चीफ विनिश्टर है सिद्धा रमय्या करनाटक में राजसभा सीट बारा है और लोकसभा सीट 28 है बांदिपूर राष्ट्रिय उद्ध्यान करनाटक में है नागर होल राष्ट्रिय उद्ध्यान करनाटक में है और मेके दातू बांध कावेरी नदी पर करनाटक में है दोस्तों इस वीडियो का पीडियफ आपको टेली ग्राम पे मिल जाए का लिंक वीडियो के डिस्किप्सक्न बाक्स में है मेरे प्यारी दोस्तों मैं वीडियो के एंड में आपसे 3 प्रस्शन करूंगा जिसका जवाब देना है आपको कमेंट बाक्स में अगला प्रस्शन है अखिल भारतिय राज भ दिल्ली में दोस्तों और नई दिल्ली में है DRDA का मुख्याले बैंगलूर में है इश्रो का हिटक्वार्टर चन्नाई में दोस्तों चमरा अनुसंधान संस्थान है और लखनों में दोस्तों कौन सा हवाई अड़ा है मैंने तुरं तभी आपको बताया है तो आप बताओ कमें पुलीस बल अर्थात CRPF की स्थापना कब हुई? 1939 में हुई। तो 1969 में हुई मेरे प्यारे दोस्तों, अगला प्रश्ण है हाल ही में किस राज्य ने 17 सेप्टेंबर को प्रजा पालन दिवस के रूप में मनाने की घोस्तना की है। जो 17 सेप्टेंबर को प्रजा पालन दिवस मनाएगा तो तेलंगना दोस्तों कौन सा राज्य है तेलंगना ने 17 सेप्टेंबर को प्रजा पालन दिवस के रूप में मनाने की घोस्तना की है। देखो दोस्तों तेलंगना की राधानी है है हैदरावाद और हैदरावाद कौन से रीभर के किनारे है ये आप बता दो कमेंटर बॉक्स में। तेलंगना के गवर्नर कौन है जिसनु देव बर्मा। तेलंगना के मुख्य मंतरी कौन है अनु मुला रेवंत रेड़ी। तेलंगना की अस्ठापना हुई थी दो जून दो हजार चौदा कौन। तेलंगना में राजसभासित सात है और लोकसभासित सतरा है दुश्तों। पखाल वन्ने जी बभ्यारन कवाल वन्ने जी बभ्यारन किस राज्य में है तो तेलंगना में है अमराबाद बागरी जर्व तेलंगना में है कसू बर्मानंद रेड़ी राश्क्रिय उद्ध्यान तेलंगना में है चार मिनार हैदराबाद में इस्ठित है और इसका नर्मा कुली कुतुब साह ने करवाया था। हुसेन सागर जील भी हैदराबाद में है और इसका नर्मान भी कुली कुतुब साह के द्वारा करवाया गया था। कोंडा पोचंपा सागर पर योजना गोदाबरी नदी पर है तेलंगनामी। काले स्वरम पर योजना कौन से नदी पर है तो गोदाबरी नदी पर है। चंडर कठारिया। 36 गड के राज्यपाल कौन है तो रामे निडेका है नोस्तु। महाराश्ट के राज्यपाल है C.P. राधाकृष्णन। मेघाले के राज्यपाल है C.H. बिजय संकर। संकर, पॉंडी चेरी के राज्यपाल है के कैला सनात, रजस्थान के राज्यपाल है हरी भाव किसन राव बांगरी, ते लंगना के राज्यपाल है जिसनु देव वर्मा, सिक्कीम के राज्यपाल है ओम प्रकास माथुर, असम के राज्यपाल है लक्षमन प्रसाद आचारे, और मनीपूर के राज्यपाल कौन हैं, तो लक्षमन प्रसाद आच्चारे ही हैं मेरे प्यारी लालेवं लालियो। दोस्तों, अगला प्रस्ट्न है राश्ट्र मंदल सत्रंज चेंपियन सिप दोहजार चोबिस का आयोजन कहा किया गया है तो कलूतारा में किया गया है और कलूतारा जो है यह स्रिलंका का सहर है स्रिलंका की राधानी क्या है स्री जैवर्धनम पूरम कोटे स्रिलंका की करेंसी क्या है स्रिलंकन रूपी स्रिलंका के प्रसिडेंट अर्थात राष्टपती कौन है तो रानिल विक्रम सिंदे है और स्रिलंका के प्राइम मिनिस्टर कौन है मतलब प्रधान मंत्री कौन है तो दीनेश गुर्ण वर्धना है दोस्तों हमारा अगला प्रश्ण है 45 मां फीडी सतरंज ओलंपियाड कहां शुरू हुआ है तो हंगरी में शुरू हुआ है हंगरी की राध्धानी क्या है तो बूढ़ा पेष्ट है वहीं पर होगा 45 मां फीडी सतरंज ओलंपियाड दोस्तों अब देखो फीडी का फुल फॉर्म है इंटरनेशनल चेस फेडरेशन जिसका हिट क्वाटर स्वीजर लेंड के लूसाने में है स्वीजर लेंड दोस्तों ये यूरोप कंटिनेंट का देश है और स्वीजर लेंड को बोलते हैं प्लेगराउंड ओफ यूरोप पर्थात यूरोप के खेलके मैदान के नाम से किस देश को जानते हैं तो स्वीजर लेंड को जानते हैं देखो दोस्तो इंटरनेशनल चेस फेडरेशन की ये स्थापना कब हुई थी तो 20 जुलाई 1924 को हुई थी अब देखो हंगरी में होगा दोस्तो तो हंगरी की राधानी क्या है बुढ़ा पिष्ट हंगरी के परसिडेंट कौन है तमास सुक्योल हंगरी के प्राइम मिनिस्ट है और हंगरी की क्रेंशी क्या है तो हंगरीन फोर्णिट है हंगरी की मुद्रा दोस्तो अगला प्रशन है संयुक्त राष्ट्र महासभा का 79 नमा सत्र किस सहर में सुरू हुआ है तो नियोर्क में सुरू हुआ है संयुक्त राष्ट्र महासभा का 79 नमा सत्र दोस्तो अब सं एड़ेट नेशन का हेड़ क्वार्टर नियो और कमी है युन एड़ेट नेशन के बरतमान में सेक्रेटरी जेनरल कौन है एंटेनियो गुटेरस दोस्तों संयुक्त राष्ट के पर्थम महासचीव कौन थे ये कई बार एजाम में पूछा गया है तो ये आप बताओ केमेंट संयुक्त राष्ट के पर्थम महासचीव कौन थे जो संयुक्त राष्ट की स्थापना हुई थी उससे में संयुक्त राष्ट में 51 मेंबर थी और 51 मेंडर को मेंबर कौन था तो पोलेंड था अभी संयुक्त राष्ट में दोस्तों 193 मेंबर है और 193 मेंबर कौन सा है तो द पहले दोस्तों यह जानते हैं कि सैपसिस क्या है तो यह रक्त चाप में एक गिरावट है जो फेफिरे गुर्दे या किर्थ और अन्य अंगों को नुकसान पहुझाती है तो इसी से जागरुक करने के लिए विशु सैपसिस दिवस मनाया जाता है 13 सेप्टेंबर को कब मनाया जाता है विशु सैपसिस दिवस तो क्या वोलोगे आप 13 सेप्टेंबर को मनाया जाता है राष्ट्रिये पोशन सप्ता एक से साथ सेप्टेंबर विशु नारियल दिवस दो सेप्टेंबर को मनाया जाता है राष्ट्रिये सिक्षक दिवस पांच सेप्टेंबर को म मनाया जाता है अंतराष्टिये गिध जागरुकता दिवस साथ सेप्टेंबर अंतराष्टिये पुलीस सयोग दिवस साथ सेप्टेंबर विश्व साक्षरता दिवस कम मनाया जाता है तो आठ सेप्टेंबर को मनाया जाता है दुश्थों हिमालियन दिवस नौ सेप्टेंबर को मनाया जाता है विश्व आत्म हत्या रोक थाम दिवस दस दितंबर को मनाया जाता है राष्ट्रिय वन सहीद दिवस 11 सेप्टेंबर को मनाया जाता है हिंदी दिवस 14 सेप्टेंबर को मनाया जाता है विश्व हिंदी दिवस 10 जनवरी को मनाया जाता है मेरे प्यारे लालिव लाडियो हिंदी दिवस 14 सेप्टेंबर को मनाया जाता है जब के 20 हिंदी दिवस 10 जनवरी को मनाया जाता है अगला प्रश्ण है ACI क्रिकेट परिस महिला अंडर 19 ACI कप का सुभारंब कहा हुआ है अंडर 19 ACI कप का सुभारंब जो हुआ है ये कहा हुआ है दोस्तों तो मलेसिया में हुआ है और मलेसिया की कैपिटल क्या है तो कौलालांपूर है मलेसिया की राधानी मलेसिया की क्रेंसी क्या है तो मलेसियन अरिंगिट है मलेशिया की क्रेंसी और मलेशिया के प्रैम मिनिस्टर कौन है तो अनवर इबराहीम है मलेशिया के प्रधान मंतरी मेरे प्यारे लालेवं लालियों। दोस्तो अब देखो क्रिकेट के संदर्व में महत्तपुर्ण स्टेडियम को देखते हैं जैसे कि चिदवरं स्टेडियम चन्नाई में है चिपक स्टेडियम भी चन्नाई में है इडिन गार्डन स्टेडियम कोलकता में है और चिन्ना स्वामी स्टेडियम बैंगलूर में है द इननन इस्टेडियम जमसेधपूर में हैं, मेलवर्न इस्टेडियम औस्टेलिया में हैं और पर्थ और बिसवर्न इस्टेडियम भी औस्टेलिया में ही हैं दोस्तों दोस्तों आप बताओ केमेंट बॉक्स में की कॉलकता कौन से रिवर के किनारे हैं अब देखो क्रिकेट के महत्पुन ट्रॉफी को देख लेते हैं एक बार रंजी ट्रॉफी इरानी ट्रॉफी बिजय हजारे ट्रॉफी मोईन उदावला गोल्ड कप कूँच बिहार कप दिलीप ट्रॉफी रोहिंटन बारिया कप जीडी बिरला कप देवधर ट्रॉफी का सम्मंद किसे खेल से है तो क कंट्रोल फॉर क्रिकेट इन इंडिया यह BCCI का फूल फॉर्म है BCCI जो है यह भारत में करती है क्रिकेट को कंट्रोल तो BCCI का हेट क्वाटर मुंबई के वानखेरे स्टेडियम में है BCCI की स्थापना एक दिसंबर 1928 को हुई और BCCI के परसीडेंट कौन है तो रोजर ब करती है क्रिकेट कंट्रोल आई सी सी इंटरनेशनल क्रिकेट कौनसिल और आई सी सी का मुख्याले दुबई में है आई सी सी की इस्ठापना कब हुई और इसके चेयर्मेन कौन है ये आप बतादो कमेंट बॉक्स में अगला प्रश्ण है किस देश अपना सबसे बडा नौसैनिक अभ्यास ओसिन 2024 शुरू किया है अब रूस के बारे में आपको पता ही है कि रूस यो है ये दुनिया का सबसे बडा देश है छत्रफल के एकौґनिग और जनसंख्या में ये दुस्तु सबसे बडा देश दुनिया का है ये भारत है मेरे प्यारे दोस्तो एसिया का सबसे बरा देश जो दोस्तो है ये चीन है एसिया का सबसे चुरा देश जो है ये मालदूइप है दुनिया का सबसे चुरा देश जो है आपका वेटिकन सिटी है जन संख्या में भी और छेतरफल में भी दोस्तो अब देखो रूस की राधानी है मासको, रूस की किरेंसी है रसियन रूबल, रूस के राष्टपती का नाम है बलादिमीर पूतीन और रूस के प्रधान मंतरी कौन है तो मिखाईल, मिसुष्टीन है रूस के प्रधान मंतरी दोष्टो, कित्रिम उपगरह को अंतरिक्षी में प्रेच्छेपित करने वाला दुनिया का पहला देश रूस है अंत्रिक्ष में जाने वाला पर्थम बैक्ती का नाम है मेजर यूरी गौगरी में अंत्रिक्ष में तैरने वाला पर्थम बैक्ती है अलेक्सी लेनेवो और अंत्रिक्ष में जाने वाली पर्थम महिला है वेलेंटीना त्रिसकोवा और ये त दोस्तों, देखो, सबसे लंबा नदी मोहाना दुनिया का ओब नदी का मोहाना रूस में ही है, सबसे बरी जील दुनिया की कैस्पियन सागर जील है, जो रूस, कजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, अजरबेजान और इरान में फैला हुआ है, सबसे गहरी जील दुनिया की बै मनाया गया है तो 15 सेप्टेंबर को मनाया जाता है राष्ट्रिय अवियंता दिवस दोस्तों में विशुसरया की जियनती परिया दिवस मनाया जाता है एम विशुसरया का जन्म 15 सेप्टेंबर 1860 को तेलगू परिवारे में हुआ था और एम विशुसरया को उनिस्व पचपन में भारत रतन से भी सम्मानित किया गया था भारत रतन भारत का सरवच्च सम्मान है भारत रतन की सुरुवाद जो हुई थी वो कब हुई थी तो 1954 में भारत रतन की सुरुवाद हुई थी दोस्तों ये था हमारा आज का महत्त पुर्ण क्रेंट अफियर्स, कल मैंने आपसे तीन प्रशन किया था कि बिसुस आग चर्था दिवस कम मनाया जाता है, आज सेप्टेंबर को जर्मनी और फ्रांस के बीच मेगी नॉट रेखा है और जॉर्ज क्रॉस जो है ये ब्रिटेन का सरवच नागरिक सम्मान है आज का आपका तीन प्रशन जिसका जवाब देना है केमेंट बॉक्स में आपको कि एहमदाबाद किस नदी के किनारे है केंदरिये चमरा अनुसंधान संस्थान कहां इस्तित है और लाल बहादुर सास्त्री अंतराश्ट्री हवाई अड़ा कहां है तो इस तीनों प्रशन का जवाब देना है केमेंट बॉक्स में आपको दोस्तों ये था हमारा आज का महत्त पुर्ने क्रेंट अफेर्स भीत स्टाडिक जी के जानकारी अच्छी लगी तो चैनल को लाइक करें सेयर करें और सस्क्राइब करें ठैंक्यू सो मच मेरे प्यारे ला लेपम लालियो